अरे कहाँ मारे damodar nadi और बराकर नदी कहाँ मिलती है, कहाँ मिलती है? तो कहाँ बाकुंडा, चिरकुंडा, हजारीबाग, पश्चिमी सिंहभूम। बाबू हटना नहीं है जब तक कि क्लास ऑफ नहीं तब तक हटना नहीं है रे। अरे बाबू कॉन्सेप्ट आपको हम इतना निचोड़ के देंगे बाबू, इतना निचोड़ के देंगे रे, कंफ्यूज हो जाएगा कि हम पढ़ें और पढ़ें तो इतना भयंकर कहाँ से पढ़ें। ये चीजें आपको हमको करवाना है, वही मजा मिलेगा। अरे वही मजा मिलेगा जो मजा आपको हमको देना है, यही मजा जो मजा आप नहीं लिए होंगे। कहाँ से कतरी नदी, कहाँ से कोनार नदी, बा से बोकारो नदी, बा से बराकर नदी, जा से जमुनिया नदी, हो गया काम। अब आप इसमें से क्या रखने वाला है, हो गया काम, यही बात है। अरे बाबू कहाँ पढ़े हैं, क्या पढ़े हैं, अभी अपने आप को यहाँ माप लीजिएगा, भाप लीजिएगा आप कितना पानी में हैं। हम आपको पहले क्वेश्चन दिखाएंगे बाबू, उसके बाद हम आपको कॉन्सेप्ट भी यहाँ एक्सप्लेन करेंगे। मतलब एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन से जितने भी कॉन्सेप्ट आएंगे हम यहाँ एक्सप्लेन कर देंगे। बाकी अब अपने आप को देख लीजिएगा कितना पानी में ही, तो कितना पानी में ही ये पहले देखे पड़ता तोरा, उसके बाद आप हम बताएंगे कि क्या आंसर होगा। ठीक है, जो मजा चाहिए आज मिलने वाला है, और आप लोग को क्या मजा चाहिए हमको पता है, क्योंकि ज्यादा एज का डिफरेंस नहीं होगा। हमको मजा क्या चाहिए, आपको मजा क्या चाहिए हमको पता है। चलिए पहला क्वेश्चन आपके सामने है। अगर कोई भी स्टूडेंट jpsc, jssc या एसआई, constable, पुलिस किसी भी की तैयारी कर रहे हो, आपके लिए काफी हेल्पफुल होगा। पहला प्रश्न आपके लिए है, सोन नदी गंगा नदी में मिलने से पहले कितने दूरी तय करती है? सोन नदी, सोन नदी मैकाल के अमरकंटक पठार से निकलती है, मतलब एमपी से निकलती है बाबू। कोई भी नदी, यहाँ सोन नदी निकलती है तो गंगा में मिलती है आके पटना के समीप, पटना के नजदीक मिलती है। तो ये एमपी से चल करके गंगा में मिलने से पहले ये कितने दूरी तय कर लेती है, उसके बाद गंगा में मिलती है। प्रश्न आपका यही पूछ रहा है कि सोन नदी गंगा नदी में मिलने से पहले कितने दूरी तय कर लेती है। पहला ऑप्शन 590 किलोमीटर दूरी तय कर लेती है, 680 किलोमीटर दूरी कर, तय कर लेती है, 720 किलोमीटर दूरी तय कर लेती है या 780 किलोमीटर दूरी तय कर लेती है। चलिए सोचिए फिर जवाब दीजिए। आपका सही ऑप्शन है ऑप्शन फोर, 780 किलोमीटर दूरी तय करने के बाद ये गंगा नदी में मिलती है। चलिए थोड़ा सा कॉन्सेप्ट क्लियर कर लें। आप हम लोग पहले आप लोग कहीं पढ़ते होंगे उद्गम क्षेत्र यहाँ है तो इसका मुहावना यहाँ है। रे भाई ऐसा क्वेश्चन कीजिएगा तो ऑटोमेटिक आपके दिमाग में ये प्रश्न उठेगा कि ये नदी निकलती कहाँ से है, अर्थात इसका उद्गम क्षेत्र कहाँ है, इसका अंत कहाँ होगा, इसके अपवाह तंत्र अपवाह क्षेत्र कौन होंगे, इसके सहायक नदी होंगे। अरे रटने से थोड़े होगा भाई, कॉन्सेप्ट के साथ पढ़िए, सारे कॉन्सेप्ट अगर आपके पास आ जाएंगे आप घुमाइएगा, ऑप्शन को घुमाइएगा, क्या कीजिएगा, ऑप्शन को घुमाइएगा, वही ऑप्शन को घुमाइए आप यहां।
क्वेश्चन पूछ रहा है कि भाई सोन नदी जो निकलती है वो एमपी से निकलती है, मैकाल के अमरकंटक पठार से निकलती है, और आपको भी पता है कि ये जो मिलती है वो गंगा नदी में आके मिल जाती है। गंगा नदी में अगर पूछे कि गंगा नदी में कहाँ मिलती है मेरे दोस्त, तो आप ये बताइएगा कि सर ये पटना के समीप मिल जाती है, पटना के समीप मिलती है सर। तो प्रश्न आपका क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि सोन नदी जो एमपी से निकलती है और ये पटना में जाके गंगा से मिलती है, इस गंगा में मिलने से पहले कितने दूरी सोन नदी तय कर लेती है? तो 780 किलोमीटर दूरी तय कर लेती है। चलिए थोड़ा सा यहाँ पहुंचे हैं तो थोड़ा सा हम लोग कॉन्सेप्ट की भी बात कर लें। अच्छा बाबू, अब अगर पूछेगा कि ये कहाँ से इसका उद्गम क्षेत्र कहाँ है, मतलब उद्गम क्षेत्र मतलब समझ रहे हो ना, अरे कोई भी नदी कहाँ से पैदा हुई है, पैदा हुई मतलब कहाँ से कोई भी नदी निकली है, पैदा समझते हो ना, बस कहाँ से कोई भी नदी निकलती है उसी को हम लोग उद्गम क्षेत्र कहते हैं, मतलब कहाँ से जन्म ली है, जन्म समझ गए ना, जन्म ली है। तो उद्गम क्षेत्र इसका क्या है सोन नदी का, तो ये होगा एमपी से निकलती है, मैकाल पर्वत के अमरकंटक पहाड़ से, मैकाल पर्वत के अमरकंटक पठार से निकलती है, ठीक है। अब इसका मुहाना कहाँ हो गया? मुहाना बाबू जहां जैसे सोन नदी गंगा नदी में मिल रही है तो इसका अंत कहाँ हो गया? यही हो गया, गंगा नदी में मिली मतलब इसका अंत हो गया, मतलब ये गंगा नदी की सहायक नदी बन गई सोन नदी, लेकिन इसका अंत तो गंगा नदी में जैसे मिली इसका अंत वही हो गया, तो मुहाना इसका हो गया मेरे दोस्त गंगा नदी। क्या हो गई? गंगा नदी। अब बोलेगा कि सर ये तो पटना में मिल रही है, है ना, निकली है एमपी से, हम jharkhand exam के लिए क्यों पढ़ेंगे? अरे भाई थोड़ा सा लोचा इसलिए बढ़ गया क्योंकि ये हमारे राज्य के दो जिले से होकर के भी गुजरती है, जो आपका गढ़वा जिला है और ये आपका पलामू जिला है, आपको पता है ना। देखिए मैप में आपका गढ़वा जिला और पलामू जिला यहाँ इधर से ही तो जाके गुजरती है, ठीक है। तो इसलिए हमको पढ़ना पड़ेगा, अर्थात इसको हम लोग कहते हैं अपवाह क्षेत्र। क्या कहेंगे? अपवाह क्षेत्र। तो अपवाह क्षेत्र गढ़वा और यहाँ पलामू से होकर के गुजरती है। प्रश्न ये भी आएगा अगर कभी दोस्त कि ये गढ़वा और पलामू में कितने दूरी तय करती है, अगर प्रश्न आ जाए कभी तो 45 किलोमीटर की दूरी तय करती है। इसका कुछ अन्य नाम भी है, सोन नदी का कुछ नाम है, आप लिख लीजिए। इसे हम लोग सोनभद्रा के नाम से भी जानते हैं और इसे हम लोग हिरनवाह के नाम से भी जानते हैं। जैसे हम लोग इसे सोन नदी के नाम से जानते हैं, कई कई क्षेत्रों में या कई कई जगह इसे हिरनवाह भी बोला जाता है और सोनभद्रा भी बोला जाता है। तो इस चीजों को आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा।
ठीक है, अब आपके पास दूसरा क्वेश्चन है, सोन नदी पलामू जिला के किस भाग को टच करती है? हम आपको बताएं, मैप में आप लोग को हम दिखाएं कि जो ये पलामू जिला है आपका कैसे मैप चलता है। आपका मैप तो ये मान लिया जाए ये झारखंड का मैप है, तो आपका क्या है, पलामू जिला ये हो गया, ये गढ़वा जिला हो गया, पलामू जिला हो गया। तो ये बोल रहा है कि पलामू जिला के कौन से एरिया को टच करती है, तो मेरे भाई ऑप्शन आपका है पूर्वी पश्चिमी क्षेत्र को टच करती है, उत्तरी पूर्वी क्षेत्र को टच करती है, दक्षिणी उत्तरी को टच करती है, या पश्चिमी उत्तरी को टच करती है। तो आपका प्रश्न होगा, आपका सही जवाब होगा दोस्त कि ये सर ये पश्चिम है, ये आपका पूरब हो गया, ये आपका उत्तर हो गया, दक्षिण हो गया, ये पश्चिम हो गया। तो आपकी कहाँ से आती है सोन नदी? इधर से आती है और इधर निकल जाती है। तो सर ये पश्चिम को टच करती है और उत्तरी भाग को भी टच करती है, जो कि आपका ऑप्शन दिख रहा है चौथा ऑप्शन कि पश्चिमी और उत्तरी भाग को ये टच करती है। चलिए थोड़ा सा इसके रिलेटेड जानकारी और बता दें। सोन नदी जो पहले निकलती है अमरकंटक की पहाड़ी से, देखिएगा, देखिए देखिए, अरे भाई मार यार जल्दी, यहां देखिए सोन नदी जो है, यहाँ क्या है, सोन नदी है। सोन नदी जो पहले यहाँ निकलती है ना, पहले उत्तर दिशा की ओर बहना स्टार्ट करती है, लेकिन भाई इसको इस डायरेक्शन में नहीं, थोड़ा सा ये इधर भी क्रॉस कर देती है, थोड़ा सा ये एंगल बना के भी घूम जाती है, ये एंगल बना के घूम जाती है, मतलब ये उत्तर पूर्वी में आ जाती है, उसके बाद सीधा पूर्व में प्रवेश हो जाती है। देखिए ये पूर्व में प्रवेश हो गई। तो पहले जो पूछा पूछा जाए कि सोन नदी जो पहले जब निकलती है तो उसका डायरेक्शन क्या होता है, तो उसका डायरेक्शन जब सोन नदी पहले निकलती है तो उसका बहने का जो रास्ता होता है वह उत्तर दिशा की ओर होता है। उसके बाद कुछ दूरी आने के बाद उसका वही दिशा उत्तर पूर्वी दिशा हो जाता है। उसके बाद कुछ देरी के बाद सिर्फ पूर्वी हो जाता है। देखिए डायरेक्शन कैसे बदलता है। और हमारा झारखंड में जब एक नदी यहाँ प्रवेश करती है ना बाबू, यहाँ एक नदी प्रवेश करती है ना, तो वो भी कंफ्यूज हो जाती है कि हम किधर किधर घूमे, इधर घूमे या इधर घूमे, क्योंकि यहाँ का जो क्षेत्र है ना समतल नहीं है ना, पठारी है, पाट क्षेत्र है, उबड़ खाबड़ है, मतलब जो चीज देखना हो झारखंड में आ जाइए, सब चीज आपको मिलेगा। मतलब नदी भी कंफ्यूज हो जाता होगा बेचारा, हम इधर जाए या इधर जाए। कभी देखिएगा रांची से निकली लोहरदगा में घुस गई, अरे उल्टा उधर क्यों घुसने जाती है, नहीं। लेकिन हमारे गांव घर में अगर आप सुनते होंगे कि पानी की रास्ता को कोई रोक नहीं सकता, बस वही यही अप्लाई कर दीजिए कि पानी को जिधर रास्ता मिल जाए उधर घुसेड़ देगा, उधर घुस जाएगा। तो वही बात है, आपकी सोन नदी उत्तर में बहना तो स्टार्ट करती थी, लेकिन देखिए ना सिचुएशन के अनुसार अब ये पूरब में बहने लगी और जाके आपको पटना में गंगा नदी में मिल जाती है। ठीक, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट क्लियर करना चाहेंगे बाबू। बाबू ये समझिए कि वहां से अमरकंटक के मैकाल पर्वत पठार से दो नदी निकलती है, एक होती नर्मदा नदी निकलती है और एक आपका सोन नदी निकलती है। इसके पीछे थोड़ा सा रीजन है जो इतिहास में थोड़ा सा जाना पड़ेगा। लोग ऐसे बताते हैं कि ब्रह्मा के आंसू गिर गए थे। क्या गिरे थे?
अरे बाबू क्या गिरे थे? अरे ब्रह्मा के आंसू गिरे थे। अभी आंसू गिरने से कारण ना ये आंसू दो भागों में बट गए, तो वहीं इनके आंसू से एक नर्मदा नदी बहने लगी और एक सोन नदी बहने लगी। थोड़ा था ना मजेदार कॉन्सेप्ट। अरे बाबू कॉन्सेप्ट आपको हम इतना निचोड़ के देंगे बाबू, इतना निचोड़ के देंगे रे, कंफ्यूज हो जाएगा कि हम पढ़ें और पढ़ें तो इतना भयंकर कहाँ से पढ़ें। ये चीजें आपको हमको करवाना है। चलिए सोन नदी। चलिए दूसरा क्वेश्चन, ज्यादा बक बक नहीं, ज्यादा बक बक नहीं। अरे आज वही मजा मिलेगा, अरे वही मजा मिलेगा जो मजा आपको हमको देना है, यही मजा जो मजा आप नहीं लिए होंगे। दूसरा क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन, हमको पता है क्या मजा चाहिए नहीं चाहिए और क्या देना है नहीं देना। आपको आज हम मजा देंगे और लगातार चलेगा, मजा पूरा चलेगा। मजा वही है जहां मजा मिलेगा वहीं पढ़िए, वहीं पढ़िए, वहीं पढ़िए, वहीं। अब धुंध जैसा पढ़ने से नहीं होगा, मजा और कॉन्सेप्ट दोनों चाहिए होता है। चलिए सेकेंड नंबर क्वेश्चन आपको हम बता दिए। थर्ड नंबर क्वेश्चन, सोन नदी झारखंड में कितनी दूरी तय करती है? सोन नदी झारखंड में कितनी दूरी तय करती है? आ, बाबू आपको हालांकि मैप हमसे बनता बढ़िया से नहीं है, कोई बात नहीं। मान लिया बाबू ये गढ़वा है रे, ये पलामू है रे, ये सोन नदी इधर से जा रही थी, ठीक है, उत्तर में तो हम आपको पहले बताएं, फिर डायरेक्शन थोड़ा इसका ऐसे चेंज होता है, अभी चेंज होता है इसलिए हम लोग को परेशानी बढ़ गया और पढ़ना भी पड़ जाता है। तो ऐसा डायरेक्शन है, पूरब लास्ट में पूरब ये रास्ता अपना लेती है। ये बोल रही है कि झारखंड में कितनी दूरी तय करती है। अरे बाबू ये है गढ़वा रे और ये है रे पलामू रे। अब ये पलामू है रे और ये गढ़वा है रे, तो हम आपको फिर बताए थे क्या कि हमारे झारखंड में सिर्फ ये 45 किलोमीटर दूरी तय करती है, मतलब क्या है पैतरा देने के लिए आई थी 45 किलोमीटर दूरी दूरी तय करने के लिए। लेकिन जो भी हो एक सीमा के रूप में एक अपनी ये सीमा ही बनाती है, ठीक, 45 किलोमीटर दूरी तय करती है। तो क्या होगा आपका ऑप्शन? तीसरा नंबर क्वेश्चन, तो क्वेश्चन देखिए, सोन नदी झारखंड में कितनी दूरी तय करती है? 36 किलोमीटर, 45 किलोमीटर, 60 किलोमीटर या 80 किलोमीटर? बोलिए बोलिए, 46 क्या है? 36, 45, 60, 80, 45 किलोमीटर। चौथा नंबर क्वेश्चन, चौथा क्वेश्चन देखिए, सोन नदी गंगा में कहां मिलती है? झारखंड में, बिहार में, उड़ीसा में या पश्चिम बंगाल में? सोन नदी गंगा में कहां मिलती है? अरे बाबू हम अभी आपको बताएं कि पटना में मिलती है, और ये पटना कहाँ है रे? तो बिहार में है बाबू। और अगर बिहार में है तो कहाँ मिलती है? बिहार में मिलती है रे, ठीक। पांचवा नंबर क्वेश्चन, damodar nadi की धारा सबसे तेज कहाँ होती है? <laughs> सबसे तेज कहाँ होती है? थोड़ा सा कंफ्यूज हुआ। हाँ हाँ ना, हाँ ना, सीधा ना बाबू, का है रे यहाँ, का है रे बाबू, कोनो दलान है रे, नौकरी लेना है तो मेहनत करना पड़ेगा बाबू, और नौकरी लेना मतलब मजा करते करते नौकरी लेना, और हम दिलाएंगे। अरे हम कॉन्सेप्ट जब क्लियर करने वाले हैं तो मजा के साथ भी कॉन्सेप्ट, मजा के साथ भी जॉब और सब चीज। और जहां मजा वहां खुशी होता है। और वैसे वैसे काम अगर आप मजा में कर लीजिएगा तो काम भी हो जाता है और आपकी खुशी भी बनी रहती है। तो वही चीज को हमको देना है, आपको आपके तक पहुंचाना है। चलिए क्वेश्चन कीजिए, damodar nadi की धारा सबसे तेज कहां होती है? हजारीबाग से गिरिडीह, या हजारीबाग से धनबाद, हजारीबाग से वर्धमान या धनबाद से बोकारो? कहां कहां damodar nadi जो है इनकी धारा सबसे तेज, जो आपको हम ऑप्शन दिए हैं, कहाँ तेज होती है? हम ये नहीं पढ़ाने वाले हैं अभी बाबू कि damodar nadi का उद्गम क्षेत्र यहाँ है बाबू रटलो, तो मुहाना यहाँ बाबू रटलो, तो बाबू अपवाह क्षेत्र यहाँ है रे, इतना किलोमीटर दूरी तय करती है रे। क्वेश्चन छांटने वाला को भी पता है बाबू क्या स्टूडेंट पढ़ता है, कहाँ से क्वेश्चन उठाना चाहिए था हमको। हालांकि क्वेश्चन पूछे या ना पूछे आपको पूरी कंप्लीट जानकारी प्राप्त करनी है। फिर बेटा कहाँ से क्वेश्चन पूछेगा, मारना है, हालांकि मारना है और सही निशाना लगाना है वहां और लगेगा। देखिए damodar nadi की धारा सबसे तेज कहां होती है? पहला हजारीबाग से गिरिडीह, हजारीबाग से धनबाद, हजारीबाग से वर्धमान या धनबाद से बोकारो। तो इसका सही ऑप्शन है बताइए, सही ऑप्शन है बताइए, सही ऑप्शन है बताइए, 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 सही ऑप्शन है थर्ड, हजारीबाग से वर्धमान तक जो आपके damodar nadi की धारा की जो रफ्तार होती है वह सबसे तेज होती है। बताइए सर इसके पीछे कारण क्या है? बाबू इसके पीछे कारण ये है ना, क्योंकि थोड़ा सा ढलान है, पठारी क्षेत्र है बाबू, और पठारी क्षेत्र ढलान टाइप का है, और ढलान टाइप के होने के कारण आपको भी पता है कि पानी का रफ्तार कितना तेज बढ़ता होगा। तो बताइए कि हजारीबाग से वर्धमान इसका जो है सही ऑप्शन है। अब ये भी प्रश्न आता है सर ये जो आपका है यहाँ दामोदर जो नदी है सर, प्रश्न ये आता है कि सर ये दामोदर जो नदी है वो कहाँ मिलती है? ये तो सर हुगली नदी में मिलती है, ठीक है, नहीं थोड़ा सा एक बाकुंडा याद रखिएगा, ठीक, बाकुंडा एक क्षेत्र है, यहाँ भी मिल, यहाँ मिलती है, हालांकि मिलती है तो हुगली नदी में ही मिलती है damodar nadi, ठीक। damodar nadi के पूर्व से, damodar nadi ऐसे बह रही है तो इसके पूर्व से आपकी कतरी नदी मिलती है, और जैसे ये जो damodar nadi है जैसे ही आपके धनबाद में प्रवेश करती है ना, और जैसे धनबाद के क्षेत्र में प्रवेश करती है मान लीजिए, तो यहाँ तो ये जमुनिया नदी इसके तुरंत यहाँ मिल जाती है, जमुनिया नदी। और ये damodar nadi की सहायक नदी भी आपको पता है कि ये है, देखिए कोनार नदी, कोनार नदी, कतरी नदी, क्या है कतरी नदी, बोकारो नदी, बराकर नदी और जमुनिया नदी। बाबू कोई दिक्कत नहीं है रे। देखिए पूछे कि दामोदर नदी की सहायक नदी कौन है, तो कोनार नदी, कतरी नदी, बोकारो नदी, बराकर नदी और जमुनिया नदी। सर इसको याद कैसे रखेंगे, तो याद आपको रखना है, हम आपको पहले भी ट्रिक बताए थे कि यहाँ आप लोग रखिएगा कि दामोदर नदी कब जाना है, कब जाना है, ऐसे याद रखिएगा कि दामोदर नदी कब जाना है, तो दामोदर नदी तो कब जाना है, का से कतरी नदी, का से कोनार नदी, बा से बोकारो नदी, बा से बराकर नदी, जा से जमुनिया नदी। हो गया काम। अब आप इसमें से क्या रखने वाला है, हो गया काम, यही बात है। क्या बताएं, दामोदर नदी के पूर्व से जो आती है कतरी नदी मिलती है आकर के, और धनबाद में जमुनिया नदी इसकी सहायक नदी के रूप में काम करती है। बाबू अगर पूछ दे कि कतरी नदी कहाँ से निकलती है रे, तो ये बोलिएगा पारसनाथ, पारसनाथ के एक जगह से यहां से निकलती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके सामने है, दामोदर नदी की कुल लंबाई कितनी है बाबू। ये क्वेश्चन बन जाना चाहिए, ये क्वेश्चन तो आप पढ़े होंगे, कॉन्सेप्ट की जरूरत है आपको बाबू, और कॉन्सेप्ट हम तभी देंगे। मजा कब आता पता है, मजा ये सब चीजें कब करने में आती, जब लाइव क्लास होते, और लाइव क्लास लाने के लिए क्या है ना बाबू, उसमें हम आपको डाउट ले पाते और आपके सारे कॉन्सेप्ट को क्लियर कर पाते। लेकिन जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है ये चीजें आपको कर देनी पड़ेगी, और करने के लिए थोड़ा सा सपोर्ट भी कर दीजिए, फिर आपके सारे डाउट को हम क्लियर करेंगे। कहाँ आपका डॉट रह जाता है, सारे डॉट को हम क्लियर करेंगे। चलिए क्वेश्चन पे आते हैं, दामोदर नदी की कुल लंबाई कितनी है, 290 किलोमीटर, 524 किलोमीटर, 680 किलोमीटर, 280 किलोमीटर। तो इसका सही ऑप्शन है मेरे भाई 524 किलोमीटर, 524 किलोमीटर। कोई कोई हमारे दोस्त जो भाई हैं ये 290 किलोमीटर मार के रेडी होंगे। अरे भाई दामोदर नदी की कुल लंबाई की बात किया है, ये नहीं बोला कि दामोदर नदी झारखंड में कितनी दूरी तय करती है, ये मतलब बोला है कि ये जो निकलती है कहां से निकलती है, तो लातेहार के टोरी क्षेत्र से जो निकलती है वो वहां से लेकर के हुगली नदी तक इनकी टोटल लंबाई कितनी है, तो 524 किलोमीटर। यही बोलता कि सिर्फ झारखंड में कितनी दूरी तय करती है, तो 290 किलोमीटर। आपको पता है ये कहां से निकलती है, कौन कौन क्षेत्र से होकर के गुजरती है, आपका धनबाद, बोकारो, गिरिडीह, हजारीबाग से होकर के गुजरती है मेरे दोस्त। इसका जो मुहावना मतलब इसका जो अंत है वो हुगली नदी में है, और ये निकलती कहाँ से, तो हम आपको बता दें टोरी क्षेत्र से निकलती है। इसके अन्य नाम भी है मेरे दोस्त। आप पूछे कि कभी कभी दामोदर नदी को किन किन नामों से जाना जाता है मेरे भाई, तो ये, ये जाना जाता है आपके देवनद के नाम से जाना जाता है। बंगाल के शौक के नाम से जाना जाता है। आपको जानकारी के लिए बता दें दोस्तों, झारखंड की सबसे लंबी नदी है ये, तो इसका विशेषता है, लेकिन अब इसकी खराबी भी सुन लीजिए। ये झारखंड की सबसे प्रदूषित नदी भी है, झारखंड की सबसे प्रदूषित नदी भी है, लेकिन हमारे झारखंड में आने से थोड़ा सा फायदा, थोड़ा नहीं फायदा तो किया है। देखिए क्या हुआ ना, damodar nadi, दामोदर जो नदी है ये संयुक्त राज्य टेनेसी, संयुक्त राज्य टेनेसी से प्रेरित होकर इसे बनाया गया था। कभी कोई बोल दे कि भाई कब बनाया गया था, तो ये बनाया गया था 1948 ईस्वी को। कब बनाया गया था? 7 जुलाई 1948 ईस्वी को बनाया गया था। इसके जो अंतर्गत है मेरे भाई, वो 8 इसके अंतर्गत बांध बनाए गए हैं। और ये पता है ये 8 बांध से क्या क्या होते हैं। इससे बारह, हाँ, बारह सौ मेगावाट बिजली उत्पन्न की जाती है। जो बांध बनाए गए हैं, पानी वहां इकट्ठे किए जाते हैं, वो पानी से 1200 मेगावाट बिजली उत्पन्न किए जाते हैं। आठ लाख हेक्टेयर, आठ लाख हेक्टेयर इस बांध जो बनाए गए उस पानी से सिंचाई किए जाते हैं। बंगाल का शोक किसको नाम क्यों रखा गया कि जब यहाँ बांध नहीं बनाया गया था तो बंगाल में जितने भी आपके फसल लगाए जाते थे, क्योंकि ये पानी को रोकने वाला बांध था ही नहीं, और बांध था ही नहीं तो सारे पानी बंगाल चली जाती थी और वहाँ के जितने भी फसल होते थे उनको नष्ट कर देते थे, इसलिए बंगाल का शोक कहा गया है। ठीक है, चलिए उम्मीद है चीजें आपको समझ आ रही, आ रही होगी। सातवां नंबर क्वेश्चन, damodar nadi और बराकर नदी कहाँ मिलती है? अरे भाई या, या बराकर नदी और damodar nadi कहाँ मिलती है? कहाँ मिलती? या ले, ये ले, बांकुड़ा में मिलती है, चिरकुंडा में मिलती है, हजारीबाग में मिलती है, पश्चिमी सिंहभूम मिलती है। लीजिए पहला ऑप्शन मारे, दूसरा ऑप्शन मारे, तीसरा ऑप्शन मारे, चौथा ऑप्शन मारे, कहाँ मारे damodar nadi और बराकर नदी कहाँ मिलती है? कहाँ मिलती है? तो कहाँ? बांकुड़ा, चिरकुंडा, हजारीबाग, पश्चिमी सिंहभूम। बाबू हटना नहीं है, जब तक की क्लास ऑफ नहीं तब तक हटना नहीं है रे। चलिए इसका सही ऑप्शन है दूसरा, चिरकुंडा में मिलती है damodar nadi. ठीक है, आठवां नंबर क्वेश्चन, झारखंड की सबसे प्रदूषित नदी कौन सी है? आपको बता दिए, आपको बता दिए इसमें क्वेश्चन क्या डालें, इसका क्वेश्चन क्या डालें, सब बता दिए हैं आपको। उम्मीद है अभी ट्रेलर चल रहा है, फिल्म बाकी है, सारे कॉन्सेप्ट क्लियर किए जाएंगे। अब आपको हम ये दिखाने, दिखाने आए थे कि आप क्या पढ़ें और आपसे कितने क्वेश्चन बन पा रहे हैं। अगर एक क्वेश्चन भी मिस हुआ होगा, मतलब क्या बोल रहे हैं, एक क्वेश्चन भी मिस हुआ होगा तो आप पूरी तरह से संतुष्ट नहीं हैं बाबू, आपको और मेहनत की जरूरत है, आपको और पढ़ने की जरूरत है। मतलब एक छूटा, मतलब एक क्वेश्चन छूटा कि आपका खाटी टूटा, मतलब आप गिर गए, गड्ढा में घुस गए। वो गड्ढा में नहीं घुसना है आपको, हम है ना, हम मेरे साथ आपको हम निकालेंगे ना, अब क्यों टेंशन ले रहे हैं। बस चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। नए टॉपिक नहीं, यही नदी के साथ रहेगा, अभी नदी चलेगा। कुल मिला के आपको बत्तीस नदी पढ़ने हैं बाबू, इतना ऐसे हड़बड़ाइएगा, एक ही बार पढ़िए, पूरी जानकारी लीजिए। और अगर नोट्स भी चाहिए या तो आपको पूरा एक्सप्लेन चाहे करने के लिए आप बोलते हैं पूरी डिटेल में, तो भी हम कर देंगे। थोड़ा लाइव होने दीजिए ना, कर देंगे।